Hello everyone, welcome back to my new video. तो आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ कि मैंने क्या क्या परचेज़ किया firstcry से बेबी के लिए। तो यहाँ पे बहुत सारे प्रोडक्ट्स मुझे चाहिए थे जो मैं ख़रीद नहीं पाई हूँ, तो मैंने मोस्टली firstcry से ऑनलाइन ही परचेज़ किया। तो सारी वीडियो मैं आप लोग के साथ एक एक प्रोडक्ट शेयर करूँगी कि क्या क्या नीड थी और क्या क्या चीज़ मैंने मंगाई हूँ। तो यहाँ पे सबसे पहले full body and face milk cream जो कि न्यू बॉर्न के लिए आती है। नेक्स्ट यहाँ पे है डायपर्स। यहाँ पे मिमी के डायपर्स मैंने मंगाए थे जो स्पेशली न्यू बॉर्न्स के लिए आते हैं। तो यहाँ पे दो डायपर मैं मंगा के रखी हूँ। नेक्स्ट यहाँ पे फीडिंग बॉटल जो कि मिमी ब्रांड की तरफ से है और ये मैंने स्टील में एक मंगवा के रखी क्योंकि इमरजेंसी में कभी-कभी बॉटल की नीड पड़ती है। और एक साथ में बेबी हग का भी मैं छोटा वाला ये मंगा के रखी हूँ क्योंकि ये मुझे बहुत क्यूट लगा था। नेक्स्ट यहाँ पे है बेबी हग की तरफ से मिल्क वॉश जो कि बेबी को नहलाने के लिए यूज़ होगा। अभी मुझे इतना आइडिया नहीं है प्रोडक्ट का, तो मैं सोची इसके रिव्यू अच्छे हैं तो ये मैं बुला ली हूँ। नेक्स्ट यहाँ पे है मिल्क लोशन जो कि बेबी को आफ्टर बाथ ये लोशन पूरे फुल बॉडी में लगा सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे डिटर्जेंट मैं मंगाई हूँ बेबी हग का ही, जो कि बेबी के सारे कपड़े इसी डिटर्जेंट से अभी मैं वॉश करूँगी, उसके बाद ही फिर यूज़ करेंगे। नेक्स्ट यहाँ पे आया मल्टीपर्पज़ वॉश जो कि बेबी की फीडिंग बॉटल और बेबी से रिलेटेड जो भी प्रोडक्ट है वो इसी से वॉश किए जाएंगे। नेक्स्ट यहाँ पे ड्राई शीट, क्योंकि बेबी के लिए ड्राई शीट लगती है तो यहाँ पे पर्पल कलर का मैं एक मंगवाई हूँ। अभी और भी मुझे रिसीव होने वाले हैं तो वो मैं आपको दिखाऊंगी उसके बाद। फिर यहाँ पे कुछ नैपकिन्स वगैरह मैंने परचेस किए हैं क्योंकि इस टाइप के नैपकिन बहुत ज़्यादा यूज़ होते हैं बेबी के लिए बफिंग वगैरह कराने के टाइम पे। तो यहाँ पे तीन मैंने इस तरीके के हैंकी ख़रीदे हैं। उसके बाद फिर यहाँ पे एक टॉवल मैंने ख़रीदा है जो कि स्वैडल के भी काम आने वाला है और भी यूज़ इसको कर सकते हैं। स्पेशली मैंने स्वैडल के लिए इसको लिया है क्योंकि इसका फैब्रिक बहुत ही प्यारा और बहुत ही सॉफ्ट है। उसके बाद एक और टॉवल मैंने यहाँ पे परचेस किया है जो कि बहुत अच्छा लगा था मुझे, इसका कपड़ा बहुत अच्छा है और ऐसा लग रहा है कि बहुत अच्छे तरीके से पानी ये एब्जॉर्ब कर लेगा। नेक्स्ट यहाँ पे प्रिंट वाला टॉवल मुझे पसंद आया था तो टोटल मैंने तीन टॉवल परचेस किया। नेक्स्ट यहाँ पे है जो फीडिंग स्कार्फ है वो मैं ख़रीद के रखी हूँ। ये मेरे अभी यूज़ का नहीं है, ये आफ्टर डिलीवरी मेरे यूज़ आएगा, बट मुझे अच्छा डिस्काउंट रेट में मिल रहा था तो मैंने परचेस कर लिया। नेक्स्ट यहाँ पे और कुछ पार्सल मुझे रिसीव हुए, चलिए ओपन करते हैं और देखते हैं। तो देखिए ये सारे प्रोडक्ट्स मुझे रिसीव हुए हैं। सबसे पहले यहाँ पे मिल्क शैम्पू जो कि टीयर फ्री है, बेबी को बिल्कुल आंखों में इससे दिक्कत नहीं होगी। नेक्स्ट यहाँ पे जो नैपीज़ है क्लॉथ वाले वो मैंने मंगाए थे। तो इस तरीके से कुछ पूरा सेट रिसीव हुआ है क्योंकि बेबी को डायपर फ्री टाइम में देना बहुत ज़रूरी है, पूरे टाइम डायपर पहना के नहीं रख सकते, जिसकी वजह से मैंने ये पूरा सेट परचेज़ की हूँ। और जो क्लॉथ नैपीज़ है वो तो बार बार यूज़ कर सकते हैं वॉश करके। नेक्स्ट यहाँ पे जो है मसलिन क्लॉथ के पाँच का सेट मैंने नैपीज़ का बुलाया था। ये बिल्कुल ही डायपर जैसे डिज़ाइन हुए हैं और बहुत अच्छे क्वालिटी में रिसीव हुए हैं। तो पाँच का सेट यहाँ पे मुझे रिसीव हुआ है जो कि बहुत अच्छी क्वालिटी में है। तो फिलहाल मैंने इतनी क्वांटिटी में कुछ ज़्यादा नहीं बुलाया, जो अभी नीड का है उतना ही मैंने परचेज़ किया। नेक्स्ट यहाँ पे और दो पार्सल मुझे रिसीव हुए हैं, तो चलिए इसको ओपन करके देखते हैं कि इसमें क्या है।
ऑलमोस्ट सारी चीज़ें मैंने firstcry से ही ऑनलाइन शॉपिंग कर ली थी क्योंकि जाने का इतना कोई दिक्कत नहीं था। तो यहाँ पे मुझे रिसीव हुआ है baby carrier cum sleeping bag. तो ये मुझे बहुत पसंद आया था प्रिंट इसका और इसके रिव्यू भी काफ़ी अच्छे थे तो मैंने इसको परचेज़ कर ली थी। तो ये बेबी को कैरी करने के लिए हॉस्पिटल से घर लेकर आने के लिए भी काफ़ी यूज़ होता है और बाद में फिर कभी बेबी को बाहर लेकर जाना है उसके लिए भी काफ़ी यूज़फुल रहता है। हॉस्पिटल लेकर जाना है, वैक्सीनेशन के लिए लेकर जाना है, क्योंकि बेबी काफ़ी छोटे होते हैं तो उनके लिए काफ़ी सेफ़ होता है कि इसके अंदर वो आसानी से रहते हैं। साथ में एज अ स्लीपिंग बैग भी यूज़ कर सकते हैं। पूरी चेन अगर ओपन कर दिए तो आराम से बेबी इसमें सो सकता है। कम से कम तीन से चार महीने तो आराम से ये साइज़ उसके लिए परफेक्ट रहेगा। तो यहाँ पे बहुत ही अच्छे फैब्रिक में रिसीव हुआ है। उसके बाद नेक्स्ट चलिए ओपन करते हैं पार्सल। तो यहाँ पे मुझे रिसीव हुए हैं तीन प्रोडक्ट्स। चलिए एक एक करके यहाँ पे ओपन करते हैं। सबसे पहला जो प्रोडक्ट है वो मुझे रिसीव हुआ है बेबी के कैप्स, not वाले, क्योंकि मेरे पास जो है उसमें नॉट वाला ऑप्शन नहीं है, सिर्फ कैप है, तो कभी-कभी बेबी के सर से खिसक जाते हैं। विंटर भी स्टार्ट हो गई है तो ये नॉट वाले मेरे ख्याल से सही रहेंगे। बेबी को एक बार बांध दो, उसके बाद फिर कोई दिक्कत नहीं है, कान में बिल्कुल भी हवा नहीं जाएगी। बहुत ही क्यूट थे और बहुत ही अच्छा फैब्रिक है इसका। नेक्स्ट यहाँ पे मुझे रिसीव हुआ है तीन का सेट, जो कि बेबी के लिए मैंने मंगाए थे डिफरेंट कलर्स में। तो यहाँ पे ना मुझे साइज़ का अभी भी इशू है कि मैं क्या बोलूँ, समझ में नहीं आता है, बस देख लेती हूँ ज़ीरो टू थ्री मंथ्स और मैं प्रोडक्ट बुला ले रही हूँ। तो यहाँ पे देखिए ये बटन वाले हैं, फ्रंट ओपन वाले हैं, फुल स्लीव्स के हैं, तो ये विंटर में काफ़ी यूज़फुल रहेंगे। अब साइज़ पता चलेगा आगे कि आते हैं या नहीं आते। I hope कि ये स्ट्रेचेबल है तो आराम से यूज़ हो जाएंगे। तो इस तरीके का कुछ मैंने बुला के रखा है क्योंकि फ्रंट ओपन रहता है तो बेबी के लिए काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल रहता है और पहनाने में भी आसान रहता है। नेक्स्ट यहाँ पे एक और मुझे सेट रिसीव हुआ है इसी तरीके का, बस कलर डिफरेंट है, फैब्रिक थोड़ा अलग है इसका। तो ये देखिए ये भी बहुत ही सुंदर है। तो नेक्स्ट यहाँ पे एक और पार्सल मुझे रिसीव हुआ है firstcry की तरफ से, तो इसको ओपन कर लेते हैं और देखते हैं इसमें क्या है। तो फाइनली देखिए जो है पार्सल वो ओपन हो चुका है और इसमें क्या क्या है मैं आपको दिखाती हूँ। तो इसमें इतने सारे प्रोडक्ट्स आए हुए हैं, एक एक करके मैं आपको बताती हूँ कि मैंने क्या क्या मंगाया है। तो सबसे पहले यहाँ पे बॉटल ब्रश मैंने बुलाया है, तो जो फीडिंग बॉटल है वो इसी से क्लीन की जाएगी। उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे दो पैंट का सेट मैंने बुलाया, साइज़ का भी, भी मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा। तो ये सेट मुझे काफ़ी क्यूट लगा था जिसके लिए मैं बुला ली हूँ। अभी देखते हैं कि बेबी को आता है या नहीं आता है, बट काफ़ी कंफर्टेबल होते हैं इस तरीके के कपड़े। तो यहाँ पे एक ड्राई शीट मैंने बड़े साइज़ में बुलाया क्योंकि इसके पहले जो मैं बुलाई थी वो था छोटे साइज़ में। तो यहाँ पे बड़े साइज़ में रिसीव हुआ है जो कि अच्छा है और काफ़ी ज़्यादा कवर करने वाला है बेड का एरिया। उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे एक और पार्सल मुझे रिसीव हो गया था, तो चलिए इसको ओपन करते हैं। तो यहाँ पे पूरे मिटन्स और बूटीज़ के सेट मुझे यहाँ रिसीव हुए हैं क्योंकि अभी विंटर आने वाले हैं तो ये बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी। तो इस तरीके का कुछ चार का मुझे सेट यहाँ पे रिसीव हुआ है और इस तरीके की इलास्टिक वाली आप लोग खरीदिएगा अगर आप ख़रीदने वाले होंगे, क्योंकि और एक इलास्टिक वाला आता है जिसमें बेबी कंफर्टेबल नहीं होते हैं, उनको निशान पड़ जाता है उससे और ब्लड क्लॉट होने का भी थोड़ा सा प्रॉब्लम इसमें हो जाता है। इस तरीके की इलास्टिक वाला अगर आप लेते हैं तो बेबी काफ़ी कंफर्टेबल होते हैं क्योंकि बेबी के हाथ और पैरों के साइज़ के अकॉर्डिंग ये अपने आप को एडजस्ट कर लेते हैं। नेक्स्ट मुझे यहाँ पे रिसीव हुआ है cotton bedding set for babies. Colour बहुत प्यारा था, फैब्रिक बहुत प्यारा था, रिव्यू काफ़ी अच्छे थे तो मैंने ये वाला प्रोडक्ट मंगा ली। साथ ही में इसके रिसीव हुआ है एक पिलो जो कि बहुत ही क्यूट है, बहुत ही सॉफ्ट है, तो बेबी के लिए आई थिंक ये बहुत कंफर्टेबल रहेगा और साथ में इसमें नेट भी है तो बेबी के सोने के लिए काफ़ी ज़्यादा सेफ रहेगा। आई होप आप लोगों को मेरा ये वीडियो अच्छा लगा होगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में।